Hello everyone, I welcome in visionlok. आज का हमारा टॉपिक है evolution and creation of state. तो India के अंदर अलग अलग टाइप के स्टेट कैसे क्रिएट हुए, कैसे कैसे स्टेट बने, क्या क्या उसका प्रोसीजर रहा, उस चीज़ को हम देखेंगे। तो ऑलरेडी हम part one of constitution of India का आर्टिकल एक से लेकर आर्टिकल चार तक हम देख चुके हैं। तो जो स्टेट India में बनने स्टार्ट हुए थे, तो स्टेट बनने की जो कहानी स्टार्ट होती है वो होती है जब India को आज़ादी मिली और उसके बाद में ब्रिटिश ने ये बोल दिया कि जो भी प्रिंसली स्टेट थे उनसे सारे एग्रीमेंट खत्म होते हैं, उनकी मर्जी है India के साथ जाएं, पाकिस्तान के साथ जाएं, India के साथ इंडिपेंडेंट रहें। तो इसके बाद में जो हमारी टोटल थी पाँच सौ बावन प्रिंसली स्टेट थी, इन्होंने India को ज्वाइन किया, जिसमें के 549 ने डायरेक्टली ज्वाइन कर लिया, लेकिन तीन जो थी, एक तो जम्मू कश्मीर थी, एक हैदराबाद थी और एक जूनागढ़ थी। इन तीन के लिए हमें मतलब फोर्स यूज करनी पड़ी है, जो भी हम मान सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद में क्या है, टोटल पाँच सौ बावन रियासतें या जो हमारी प्रोविंस थी, प्रिंसली स्टेट थे, वो इन्होंने India को ज्वाइन कर लिया। अब इसके बाद में अब जो कॉन्स्टिट्यूशन बनना स्टार्ट हो गया तो डिमांड होने लगी कि स्टेट हम स्टेट कैसे बनाएंगे, क्या चीज़ होगी। तो नंबर ऑफ सजेशन आने लगे लिंग्विस्टिक के हिसाब से, भाषा के आधार पर अलग अलग स्टेट होंगे, ठीक है। स्टेट को हम कैसे डिवाइड करें, जोग्राफिकल के हिसाब से, लिंग्विस्टिक के हिसाब से, या स्टेट ऑलरेडी जो चल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग जो भी होगा। तो इसके लिए बनाया गया कि एक लिंग्विस्टिक प्रोविजंस कमीशन बनाया गया, जिसे बोला गया DHAR Commission, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ India ने सत्रह जून उन्नीस सौ अड़तालीस को अपॉइंट की अपॉइंट किया DHAR Commission, ये देखने के लिए कि जो हम स्टेट हैं, जो भी हम प्रोविंस बनाने हैं हमें, वो लिंग्विस्टिक भाषा के आधार पर राज्य बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं, क्या क्या रहेगा। तो इसमें भीमराव डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अपनी एक मेमोरेंडम सबमिट किया उन्नीस सौ अड़तालीस को, चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ अड़तालीस को इन्होंने सबमिट किया इस चीज़ का। तो इन्होंने बोला कि सपोर्ट लिंग्विस्टिक प्रोविंस, तो इन्होंने बी आर अंबेडकर ने सपोर्ट किया कि भाषा के आधार पर राज्य बना सकते हैं, लेकिन उन्होंने बोला कि ऑफिशियल लैंग्वेज जो होगी स्टेट की वो वही होगी जो यूनियन की ऑफिशियल लैंग्वेज होती है। मतलब ऐसा नहीं कि भाषा के आधार पर राज्य बना लिए और उसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज स्टेट की वो भी वही चीज़ चल रही है जिस भाषा पर बना है, नहीं। बी आर अंबेडकर ने इस चीज़ को मना किया, बोले कि जो स्टेट की लैंग्वेज होगी और यूनियन की लैंग्वेज होगी वो एक होगी, अलग नहीं होगी, ठीक है। अगर स्टेट की बात करूं तो यहाँ पर बोला गया कि जो भी स्टेट की ऑफिशियल लैंग्वेज है और यूनियन की ऑफिशियल लैंग्वेज है एक होगी, स्टेट अपनी लैंग्वेज चेंज नहीं करेगा। इस आधार पे हम लिंग्विस्टिक प्रोविंस का सपोर्ट करते हैं। के एम मुंशी ने इस चीज़ का अपोज किया कि लिंग्विस्टिक प्रोविंस के ऊपर जो स्टेट है वो नहीं बनानी चाहिए। और फाइनली जो DHAR Commission ने अपनी रिपोर्ट सबमिट की दस दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को, उसमें बोला कि reorganisation of state on the basis of administration करने, मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग स्टेट उन्हें रीऑर्गेनाइज करने हैं, ना कि लिंग्विस्टिक के अकॉर्डिंग। मतलब लिंग्विस्टिक फैक्टर मैटर नहीं करता यहाँ पर। एडमिन के तरीके से देखें आप कि कितने बड़े एरिया को हम एक स्टेट के अंदर एडमिन कर सकते हैं, कहाँ पे हिल एरिया है, मतलब एडमिनिस्ट्रेटर के अकॉर्डिंग स्टेट को डिवाइड करने की, स्टेट को रीऑर्गेनाइज करने की बात हुई। भाषा के आधार पर इन्होंने भी खारिज कर दिया इस चीज़ को। अगली फिर दोबारा फिर डिमांड उठी, तो अगली JVP Committee बैठी इस चीज़ पे। JVP Committee में तीन पर्सन थे, J for Jawaharlal Nehru, J L Nehru, B for Vallabh Bhai Patel, Vallabh Patel, और पी हमारे आते हैं जो कांग्रेस के उस टाइम प्रेसिडेंट थे, पट्टाभी सीतारमैया, पट्टाभी सीतारमैया। ये जो थे, क्योंकि ये जो JVP Committee गठित की गई थी, ये एक्चुअल में बोला गया था जयपुर सेशन के अंदर। इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो एक मीटिंग होती थी, इनकी सेशन होता था, जयपुर सेशन में इस चीज़ को बोला गया था। उस जयपुर सेशन को लीड कर रहे थे, प्रेसिडेंट थे उसके ये जयपुर पट्टाभी सीतारमैया। तो जयपुर सेशन के जो प्रेसिडेंट थे वो पट्टाभी सीतारमैया थे। तो ये रहे, जवाहरलाल नेहरू रहे और वल्लभ भाई पटेल रहे। तीन लोगों ने मिलकर एक कमेटी गठित की, ठीक है। और कमेटी गठन करने के अलावा उन्होंने देखा कि लिंग्विस्टिक PROVINCE, LINGUISTIC बेस के ऊपर हम स्टेट को रीऑर्गेनाइज कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो यहाँ पर भी rejected linguistic as the basis of reorganisation of state. एक अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को उन्होंने रिपोर्ट दी, उन्होंने बोल दिया कि भाषा के आधार पर हम स्टेट नहीं बना सकते, कैंसिल कर दिया गया। और फाइनली कॉन्स्टिट्यूशन तैयार हो जाता है, वहाँ पर उनतीस स्टेट क्लासीफाई किए जाते हैं। उनतीस स्टेट को चार पार्ट में क्लासीफाई किया जाता है। तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन किए गए चार टाइप के state, part A, part B, part C, part D. Part A क्या था? पार्ट ए देखते हैं। पार्ट ए, पार्ट ए स्टेट वो स्टेट थे जहाँ पर जो ब्रिटिश PROVINCE थी, मतलब पार्ट ए के अंदर हमारी ब्रिटिश PROVINCE थी और वहाँ पर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली होती थी, मतलब इलेक्टेड असेंबली होती थी। जैसे बंगाल हो गया, या हम बात करें असम हो गया, बिहार हो गया, बॉम्बे हो गया, इसके अलावा ईस्ट पंजाब, ईस्ट पंजाब, पीवी पंजाब लिख दिया है, एमपी हो गया, उड़ीसा है, इसके अलावा यूपी है, वेस्ट बंगाल है, और जो फाइनली एक स्टेट था मद्रास।
तो ये स्टेट आते थे पार्ट वन स्टेट के अंदर, क्योंकि यहाँ पर ये ब्रिटिश के जो प्रिंसली प्रोविंस थे, थे ही ब्रिटिश प्रोविंस थे, लेकिन यहाँ पर इलेक्टेड गवर्नमेंट वर्क करती थी, ठीक है। अगली चीज़ हम देखते हैं बी स्टेट। तो बी स्टेट में बोला गया बी स्टेट में वो स्टेट रहेंगे जो फॉर्मर प्रिंसली स्टेट तो रहेंगे ही, लेकिन यहाँ पर जो गवर्न करते हैं वो प्रिंसेस गवर्न करते थे, मतलब वहाँ पर जो थे प्रिंसली स्टेट की तरह थे, ठीक है, प्रिंसली स्टेट थे वो यहाँ पर। तो मतलब जहाँ जहाँ पर राजा नवाब ये सब गवर्न करते थे उन स्टेट को, जैसे हैदराबाद हो गया, जम्मू कश्मीर है, मध्य भारत है, राजस्थान है, पटियाला है, विंध्य प्रदेश है, कोचीन, त्रावणकोर वगैरह अलग अलग स्टेट आ जाते हैं। एक आता है हमारा सी, पार्ट सी। तो पार्ट सी के अंदर वो थे जो फॉर्मर प्रिंसली स्टेट या प्रोविंस थे, लेकिन उनके अंदर जो रूल होता था वो चीफ कमिश्नर उनको कंट्रोल करता था, चीफ कमिश्नर, ठीक है। जैसे अजमेर हो गया, कुर्ग हो गया, भोपाल था, दिल्ली थी, हिमाचल प्रदेश, कच्छ, त्रिपुरा, मणिपुर, ये सब आते हैं। और डी के अंदर आए थे पार्ट डी के अंदर यूनियन टेरिटरी, ठीक है, जिसको गवर्नर ब्रिटिश ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है गवर्नर अपॉइंट करती थी, जैसे अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार यहाँ पर गवर्नर अपॉइंट किया जाता था। तो इस टाइप से 1950 में हमने चार पार्ट में, part A, part B, part C, part D, चार पार्ट में हमने स्टेट को डिवाइड किया था। अब आगे देखते हैं, तो आगे हमारा आता है फाइनली कॉन्स्टिट्यूशन एप्लीकेबल हो गया, ठीक है, और जो हमारे स्टेट थे वो वर्क करने लगे। और फाइनली 1952 के अंदर एक डिमांड उठ के आती है कि creation a Telugu majority state, ठीक है। तेलुगु जो मद्रास स्टेट के अंदर जो आंध्र प्रदेश है आज का, वहाँ पर लोग तेलुगु बोलते थे और उन लोगों ने डिमांड करनी स्टार्ट कर दी कि हमें मद्रास स्टेट से अलग किया जाए on the basis of language, कि हम तेलुगु बोलते हैं, ठीक है। तो मद्रास के अंदर तमिल यूज होती है और हम तेलुगु बोलते हैं, इस वजह से हमें उससे अलग किया जाए, और इसके की डिमांड काफ़ी ज़्यादा चलने लगी। और फाइनली एक एक्टिविस्ट थे, कांग्रेस के ही थे एक्चुअल में ये, ठीक है, Potti sriramulu, इनका नाम आता है Potti sriramulu. इन्होंने भी अपने स्ट्राइक वगैरह करनी स्टार्ट की और फाइनली ये भूख हड़ताल पर चले गए और भूख हड़ताल के बाद में ये इनकी डेथ हो जाती है आफ्टर 56 डे हंगर स्ट्राइक। और इसके बाद में तो उस इलाके में बवाल मच गया, काफ़ी ज़्यादा दंगे वगैरह ये सारी सिचुएशन आ गई, मतलब लॉ एंड ऑर्डर पूरी तरह से बिगड़ गया 16 दिसंबर उन्नीस सौ बावन को इनकी डेथ होने के बाद में, ठीक है। अब इसकी वजह से गवर्नमेंट को दबाव में आना पड़ा और गवर्नमेंट ने फाइनल अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को, अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को, ठीक है, लिंग्विस्टिक बेस पर एक स्टेट बनाया, that is Andhra Pradesh. Andhra Pradesh government को बनाना पड़ा लिंग्विस्टिक प्रोविंस, लिंग्विस्टिक बेस पर। आंध्र प्रदेश का गठन होता है अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को। और इसके बाद में जब इस आंध्र प्रदेश बना दिया, आंध्र प्रदेश के बनाने के बाद में अदर स्टेट में भी, दूसरे स्टेट में भी डिमांड होने लगी।
कि जब आंध्र प्रदेश से जो तेलुगु मेजोरिटी ने अपना स्टेट डिमांड कर दिया तो बाकी भी अलग अलग डिमांड होने लगी। पंजाब, हरियाणा, ये आपका है बॉम्बे, अलग अलग जगह से डिमांड आने लगी। और फाइनली फिर गवर्नमेंट को, नेहरू गवर्नमेंट को ये करना पड़ा कि लिंग्विस्टिक लिंग्विस्टिक बेस पे हम स्टेट रीऑर्गेनाइज कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। इसके, इस क्वेश्चन को दोबारा राइज हुआ और 22 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को State Reorganisation Commission बैठाया गया, ठीक है, जिसका काम था re examine the question of state on linguistic basis. तो लिंग्विस्टिक बेस के ऊपर भाषा के आधार पर स्टेट हम बना सकते हैं, नहीं बना सकते हैं, क्वेश्चन को के लिए कमीशन बैठा जिसे बोला गया Fazl Ali commission. इसके अंदर फजल अली, के एम पनीकर और एच एन कुंजरू, ये तीन लोग मेंबर थे। और सितंबर 1955 में जो Fazl Ali commission था उसने अपनी रिपोर्ट सबमिट की। उस रिपोर्ट में बोला कि Fazl Ali commission एक्सेप्ट करता है इस चीज़ को कि language as the basis of reorganisation of state, ठीक है, कि भाषा के आधार पर राज्य गठित किए जा सकते हैं, रीऑर्गेनाइजेशन किया जा सकता है। लेकिन उन्होंने इस चीज़ को रिजेक्ट कर, डिमांड रिजेक्ट कर दी कि एक लैंग्वेज और एक स्टेट का फॉर्मूला चलेगा, बोले ये नहीं चलेगा, ठीक है, कि एक भाषा और एक, एक स्टेट होगा, ऐसा नहीं होगा। लेकिन लैंग्वेज के बेस पर एक्सेप्ट कर सकते हैं डिमांड, लेकिन वन लैंग्वेज वन स्टेट का फॉर्मूला नहीं चलेगा, क्योंकि इससे फिर नेशनल यूनिटी खतरे में आ जाएगी, ठीक है, इस चीज़ को बोला गया। और अगली चीज़ इन्होंने ये भी बोली गई कि हमें इस चीज़ में ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि यूनिटी और सिक्योरिटी ऑफ इंडिया का ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है, लिंग्विस्टिक और कल्चरल होमोजेनिटी का ध्यान रखना पड़ेगा। और ये भी ध्यान रखना पड़ेगा फाइनेंशियल इकोनॉमिक एडमिनिस्ट्रेशन हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है। कि जैसे हिंदी के लिए एक राज्य बना दो तो हिंदी का एरिया तो बहुत बड़ा हो गया ना, तो पॉसिबल ही नहीं है एक राज्य बनाना, ठीक है। क्योंकि आंध्र प्रदेश, जो आंध्र प्रदेश उन्नीस सौ बावन की डिमांड के बाद में इतने ज़्यादा स्ट्राइक के बाद में आंध्र प्रदेश बना था, वो आंध्र प्रदेश दो हज़ार चौदह में फिर तेलंगाना की डिमांड करता है। मतलब आंध्र प्रदेश से एक स्टेट और निकलता है तेलंगाना, और इन दोनों की लैंग्वेज भी एक थी, तो इस चीज़ को भी देखना पड़ेगा। Fazl Ali commission ने इस चीज़ को भी बोला था, ठीक है। स्टेट की प्लानिंग कैसी है, इकोनॉमिक रिसोर्स है नहीं है उसके पास, इन सब चीज़ों को देखना पड़ेगा। और Fazl Ali commission की जो डिमांड थी उसने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उसको एक्सेप्ट कर लिया रिकमेंडेशन, ठीक है, थोड़ा सा माइनर मॉडिफिकेशन करके उसकी डिमांड को एक्सेप्ट कर लिया। और फाइनली उन्नीस सौ छप्पन में State Reorganisation act लेके आती है गवर्नमेंट, और उसके अंदर Constitution Amendment act आता है, सेवेंथ Constitution Amendment act आता है स्टेट को रीऑर्गेनाइज करने के लिए। तो State Reorganisation Act, seventh Constitution Amendment Act में हम देखते हैं इसमें क्या बोला गया था। इसमें बोला गया था कि जो Fazl Ali commission ने रिकमेंडेशन दिया उनके आधार पर ये बना सेवन Constitution Amendment act. ये फाइनल हमारा आता है उन्नीस सौ छप्पन में 1956 को बनता है ये। तो इसमें बोला गया कि जो हमने पहले देखे थे कि चार टाइप के part A, part B, part C, part D, चार टाइप के स्टेट बनाए गए थे। उन स्टेट में बोला गया कि पार्ट ए और बी, ये जो दोनों है पार्ट ए, इन दोनों को मर्ज कर दो, मतलब इन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, पार्ट ए और बी एक साथ रहेंगे। तो उनका एक पार्ट बना दिया, पार्ट सी को कंप्लीटली पूरी तरह से हटा दिया, ये पार्ट थ्री स्टेट कोई होंगे ही नहीं। पार्ट थ्री के कुछ स्टेटों को इसके अंदर मर्ज कर दिया, कुछ को यूनियन टेरिटरी बना दिया, कुछ को यूटी में डाल दिया, और डी ऐसे कैसे रहा, मतलब ए ऐसे नहीं, ए बी सी डी चार पार्ट थे, ए और बी दोनों को मर्ज कर दिया, सी के कुछ स्टेट इसमें डाल दिए और सी के कुछ स्टेट इसमें डाल दिए। तो हमारे पास कितने स्टेट हो गए, अब ये बच गया एक और दो, मतलब स्टेट और यूनियन टेरिटरी, बस दो ही हमारे पार्ट बच गए अब, ठीक है। तो एक नवंबर 1956 को फाइनली इस टाइप से करने के बाद में चौदह स्टेट बने और छः यूनियन टेरिटरी बनी, चौदह स्टेट और छः यूनियन टेरिटरी, जिसमें हमारे आते हैं आंध्र प्रदेश था, आंध्र प्रदेश है, असम, इसके अलावा आता है हमारा बिहार, बॉम्बे। तो इस टाइप से हमारे चौदह स्टेट आंध्र प्रदेश, असम, बिहार, बॉम्बे, जम्मू कश्मीर, केरल, मध्य प्रदेश, मद्रास, मैसूर, उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल। और छः यूनियन टेरिटरी थी अंडमान निकोबार, दिल्ली, हिमाचल और लक्षद्वीप, मिनिकॉय एंड अमनी, ये तीनों को एक साथ रखा गया था, मणिपुर, त्रिपुरा, ठीक है। तो टोटल हमारी छः यूनियन टेरिटरी और ये बन गई हमारी फाइनल। इसके बाद में जब चौदह स्टेट बन गए तो इसके में अलग अलग टाइम पे फिर डिमांड राइज होने लगी। जैसे 1960 में जो बॉम्बे स्टेट था, मतलब ये था हमारा बॉम्बे स्टेट, तो बॉम्बे स्टेट ने मतलब मराठी रीजन और गुजराती रीजन दोनों को अलग करके महाराष्ट्र और गुजरात बना दिया, ठीक है। तो इस टाइम हमारी स्टेट हो गए पंद्रह, चौदह तो पहले थे, पंद्रह स्टेट और छः यूनियन टेरिटरी। उसके बाद में उन्नीस सौ इकसठ में दादरा नगर हवेली को फाइनली एक यूनियन टेरिटरी बना दिया, तो पंद्रह सात हो गए यहाँ पर। उन्नीस सौ बासठ में गोवा, दमन दीव और पौंडीचेरी, ये तीन हमारी यूनियन टेरिटरी और ऐड हो गई, हमारी दस हो गई। उन्नीस सौ तिरसठ में नागालैंड को एक स्टेट बना दिया, जिसमें सोलह हो गई हमारी। पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ उन्नीस सौ छियासठ में, तो उन्नीस सौ छियासठ में एक Shah commission बनी थी, Shah commission, ठीक है। तो पंजाब Reorganisation एक्ट आया था इसकी रिकमेंडेशन पर उन्नीस सौ छियासठ में जो Shah commission बनी थी, पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ तीन यहाँ से निकले, दो स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी यहाँ से निकली। 1969 को मेघालय एक स्टेट बना, अठारह और ग्यारह हो गए। और 1971 में हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश पहले यूनियन टेरिटरी था, उसको स्टेट बना दिया। त्रिपुरा जो स्टेट बना दिया, मणिपुर स्टेट बना दिया। तो यहाँ पर अठारह और तीन स्टेट हो गए हमारे। लेकिन जो हमारी तीन यूनियन टेरिटरी को स्टेट में कन्वर्ट कर दिया और दो यूनियन टेरिटरी और ऐड हो दी, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश, दो यूनियन टेरिटरी को ऐड कर दिया। 1975 में जो सिक्किम को एक्वायर किया था इंडिया ने, तो सिक्किम को फाइनली एक स्टेट बना दिया। इसमें बाईस स्टेट हो गए, दस यूटी हो गई। 87 को गोवा, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश को फाइनली एक स्टेट बना दिया। 2000 में छत्तीसगढ़, झारखंड और उत्तराखंड, इनको फाइनली स्टेट बना दिया। नवंबर 2000 के आसपास की बात है, नवंबर 2000 में। उसके बाद में दो जून दो जून को तेलंगाना एक उनतीसवां स्टेट आया। और उसके बाद में 2019 में जम्मू कश्मीर जो कि स्टेट था, मतलब यहाँ पर उनतीस स्टेट थे, अब के आगे एक स्टेट कम हो गया, जम्मू कश्मीर को स्टेट हटा दिया और उसको यूनियन टेरिटरी बना दिया। तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो यूनियन टेरिटरी हमारी बढ़ गई, एक स्टेट कम हो गया। उसके बाद में 2019 में दमनदीप और दादरा नगर हवेली दो यूनियन टेरिटरी थी, दोनों को मर्ज कर दिया। मतलब अब जो यूनियन टेरिटरी रह गई, अब सिंपल एक यूनियन टेरिटरी रह गई इन दोनों को मिला के, तो यूनियन टेरिटरी हमारी टोटल हो गई आठ। तो आज के टाइम में 2022 में 28 स्टेट हैं इंडिया के पास और आठ यूनियन टेरिटरी हैं। तो ये था हमारा स्टेट, स्टेट कैसे बने, किस टाइप से स्टेट का एवोल्यूशन हुआ। Thank you, thank you everyone.